In this section I will explain the process of short selling. Short selling का मतलब ये है कि अगर एक इन्वेस्टर को ये लग रहा है कि मेरे पास कोई फाइनेंशियल एसेट है या इंस्ट्रूमेंट है, स्टॉक्स हैं, या उसको लग रहा है कि अभी इस वक्त फ़िलहाल मार्केट में इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की जो मेरे पास रखे हुए हैं उनकी कीमत हाई है और नियर फ्यूचर में इसकी कीमत डिक्लाइन करने वाली है, तो इस केस में वो Short Selling करते हैं। Short Selling का मतलब ये है कि वो हाई प्राइस के ऊपर बेच देंगे, एस्यूमिंग कि जब इसकी कीमत नीचे हो जाएगी तो मैं इसको वापस ख़रीद लूँगा। और ऐसा करने से जो डिफरेंस इन द प्राइस है, अभी आपने बेचा है तो सपोज़ आपको एक जो आपने स्टॉक बेच दिया है, सपोज़ वो एक सौ दस रुपये का है और आपने जब उसको वापस ख़रीदा है तो वो नब्बे रुपये का है, तो आपको ये जो फ़र्क है बीस रुपये का पर स्टॉक, आपको वो फ़ायदा पहुंच जाएगा, राइट। सो इस पर्टिकुलर फ़ायदे को हासिल करने के लिए लोग Short Selling करते हैं। Again this is how they expect कि अभी जो कीमत है उनको लग रहा है कि वो हाई है और उनको साथ ही में ये भी लगना चाहिए शॉर्ट सेलर्स को जो Short Selling करते हैं कि फ्यूचर में उसकी कीमत डिक्लाइन करने वाली है। अब अगर डिक्लाइन करेगी और वो वापस खरीद लेंगे फिर तो उनको फ़ायदा पहुंच जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगी। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जैसे उन्होंने सोचा वैसे ही हो। तो इन केस अगर फ्यूचर में कीमत नीचे गिरने की बजाय और ज़्यादा बढ़ जाती है तो ऐसा करने से वो अभी जो पैसा बनाने की कोशिश कर रहे थे कि फिर हमें ज़्यादा प्रॉफिट हो जाएगी, वो नहीं हो सकता, फाइन। तो इसलिए Short Selling जो है that is people take risk and they go for such kinds of transactions जिसमें वो Short Selling करते हैं। शॉर्ट सेलर्स बेसिकली जैसे यहाँ लिखा हुआ है दे बेट ऑन, कि वो रिस्क ले रहे हैं, they bet on and profit from a drop in securities price. This can be contrasted with long investors, जो कि लॉन्ग पोजीशन लेने वाले वो लोग होते हैं जो समझते हैं कि फ्यूचर में कीमत ऊपर जाएगी फिर उनको प्रॉफिट होती है। शॉर्ट सेलर्स समझते हैं फ्यूचर में कीमत डिक्लाइन करेगी, अगर डिक्लाइन करेगी तो ही उनको प्रॉफिट होगा। नाउ Short Selling के साथ में बहुत high level of risk attached है और जैसे कि हमें मालूम है कि हाई रिस्क लेते हैं तो फिर हाई रिवॉर्ड की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसी तरह से जब Short Selling को हमने बोला कि इसके अंदर जो रिस्क इन्वॉल्व है दैट इज़ टू हाई, तो अगर तो कीमत फॉल कर गई फ्यूचर में तो फिर रिवॉर्ड भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। लेकिन जो इन्वेस्टर है, जो शॉर्ट सेलर है, जो Short Selling करना चाहते हैं लोग या कर रहे हैं या करते हैं, वो लोग हाई लेवल ऑफ रिस्क लेते हैं और फिर उनको नफ़ा नुकसान उसी के हिसाब से होता है, या तो बहुत नुकसान हो जाएगा या बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है। It can offer big profits but losses can mount quickly and infinitely due to the margin calls. Now, in order to explain it further, I'm going to use an example. For example, we have a trader जिसको लग रहा है कि एक्स वाई ज़ी स्टॉक, कोई भी स्टॉक है जिसका हम नाम रख रहे हैं एक्स वाई ज़ी स्टॉक, जो कि इस वक्त पचास डॉलर पे ट्रेड हो रहा है, उसकी अगले तीन माह में कीमत डिक्लाइन करने वाली है। ऐसे के सिचुएशन में वो क्या करता है, उसके पास खुद एक्स वाई ज़ी स्टॉक्स नहीं है तो वो किसी से बोरो कर लेता है, राइट। अभी आप देखें, अभी उसने बोरो किया है और उसने कहा मैं तुम्हें तीन माह के बाद इसको वापस कर दूंगा, और इस वक्त कीमत जो उसने अदा की है करेगा वो वो पचास डॉलर होगी, और अगर तीन माह के बाद कीमत कम हो जाएगी, सपोज़ हम एज्यूम कर रहे हैं पच्चीस डॉलर, तो वो पच्चीस डॉलर की स्टॉक्स बाय करके इस आदमी को बेच देगा वापस, राइट। तो उसको ये मुनाफा हो जाएगा। But again if we look at the details of this example, they borrow hundred shares and sell them to another investor. ज़ाहिर है पचास डॉलर के ऊपर the trader is now short one hundred shares. Short one hundred shares का मतलब ये है कि उसने अभी किसी और जिससे उसने बोरो की है उसको सौ शेयर्स उसने देनी है। So he is now short of short one hundred shares because उसने जो उससे लिए थे वो उसके पास अभी नहीं है, वो उसने किसी को बेच दिए हैं, जो भी करंट प्रिवेलिंग प्राइस है। Something that they did not own but had borrowed, तो उसने शॉर्ट पोजीशन ले लिया। Short sale was only made possible by borrowing the shares, which may not always be available if the stock is already heavily shorted by other traders. So that is an important thing. इसका मतलब ये है कि अगर बहुत से लोगों को, बहुत से ट्रेडर्स को, बहुत से इन्वेस्टर्स को ये लग रहा है कि अभी जो कीमतें कोई भी स्टॉक्स की इंक्रीज़ करी हुई हैं वो चंद वीक्स के अंदर नीचे गिरने वाली हैं, तो इस केस में बहुत से लोग यही सोच के कि हमें इस तरह से मुनाफा हो सकता है, वो Short Selling में चले जाएंगे। और जब वो ज़्यादा ट्रेडर्स Short Selling में जाएंगे तो हो सकता है कि उस पर्टिकुलर कंपनी का जिसकी शेयर्स के लिए आपको आपने स्पेकुलेट किया है कि अभी कीमत हाई है और फ्यूचर में डिक्लाइन करने वाली है, वो पर्टिकुलर स्टॉक मार्केट में आपको अब मिलेगी नहीं, शॉर्ट हो जाएगी, right. A week later, suppose the company whose shares were shorted reports dismal financial results for the quarter. अब कंपनी ने क्या किया, उसने कहा हमें तो बहुत खसारा हो गया, बहुत नुकसान हो गया, और ऐसे के केस में पचास डॉलर के ऊपर जो स्टॉक बिक रही थी, एक हफ्ते में जब कंपनी ने बोला मुझे तो नुकसान हो गया है, ये बात बताने से उसकी जो स्टॉक्स थी उनकी कीमत पचास डॉलर से चालीस डॉलर हो गई। अब ऐसा करने से क्या होगा कि the trader Decides to close the short position and buys buys 100 shares for $40 on the open market to replace the borrowed shares. वो कह रहा है अभी अगर फर्दर और नीचे चली जाएगी कीमत तो मुझे ज़्यादा और नुकसान नहीं हो जाए, क्योंकि अभी दस डॉलर पर शेयर का नुकसान हो रहा है ना, पचास पे बेच दी और चालीस के ऊपर अभी मिल रही है, राइट। तो अगर मज़ीद इसकी कीमत डिक्लाइन करेगी डिक्लाइन करेगी तो मुझे उससे और कोई आ, अभी उसने बोला इस यही प्रॉपर टाइम है, अभी इसके ऊपर कोई और फ्लक्चुएशंस भी हो सकते हैं, ऊपर नीचे हो सकती है वैल्यू। तो उसने डिसाइड किया कि मुझे चालीस डॉलर के ऊपर इसको एक्सरसाइज कर देना चाहिए। The trader's profit on the short sale excluding commissions and interest on the margin account is one thousand dollars. ये किधर से आया? आपने पचास डॉलर का बेचा था, फोर्टी डॉलर की ख़रीद ली शेयर्स, और टोटल आपकी जो इससे जो आपको पर डॉलर पर स्टॉक जो फ़ायदा पहुंचा दैट इज़ टेन डॉलर, और टोटल आपने जो आ, मैंने आपको कहा था यूनिट जो है वो एक सौ शेयर्स का होता है कम अज़ कम, तो टोटल आपने जो शेयर्स बाय किए थे सपोज़ पहले सेल किए फिर बाय किए वो सौ थे, तो दस को सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको इस पर्टिकुलर दस डॉलर के फॉल में वन थाउजेंड डॉलर्स का मुनाफा होगा, राइट। अब अगर अभी उसने ये काम किया है क्योंकि मे बी उसको ये लग रहा है कि फोर्टी डॉलर तक नीचे गिरेगी प्राइस और इसके बाद फिर ऊपर चली जाएगी, सो अभी यहाँ तक उसने अपना वो एक्सरसाइज कर लिया राइट ऑफ जो Short Selling पोजीशन थी उससे उसने कोई मुनाफा जनरेट कर लिया।